दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल आनलाइन एकजामिसन पर दोस्तों लोग याँ पर करन्ट फेर से सम्मन्दित महत्पोड याँ पर टेस्ट लगाने वाले हैं और इसके पहले जो हमने याँ पर पार्ट अपलोड कर दिया उसक आपको मिलने वाले हैं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कम समय में बहत्रीन तयारी आपको देखने को इस चैनल पर मिलेगी चलिए स्टार करते हैं यहाँ पर कोश्चन आपका दुद्दिया गया है देखिए करेंट से कोश्चन है लेकिन लग रहा है कि यह आपको यहाँ पर कंट है यहाँ पर पहला प्रसुन दिया गया है कि भारत के पुरहुत्तर राज असम में मनाया जाने वाला त्यवहार माग बिहू को अन्न किस नाम से जाना जाता है याद रखे करेंट फेल से रिलेटिड आपका कोश्चन है ठीके हम जीके नहीं पढ़ा सबी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगा चले अगला है कि किस राज सरकार ने स्कूलों को समविधान की प्रवसत्ता के नाम से समविधान की प्रस्तावना पढ़ना अनिवार कर दिया है याद रखे समविधान की जो प्रस्तावना है उसको यहाँ पर सरकार है जो कि स समिधान के प्रवसत्ता के नाम समिधान के प्रस्तावना पढ़ना सिवकार कर दिया अनिवार कर दिया है आपर वो आपका है मद्ध प्रदेश ठीके मद्ध प्रदेश है यह स्कूल के जितने भी हैं सभी लोगों को यहाँ पर समिधान के प्रस्तावना पढ़ना अनिवार कर ब्यूरो अर्थात NCRB की रिपोर्ट के अंसार वर्ष 2018 में किस राज में सबसे अधिक आर्थिक अप्राध हुए है तो यहाँ पर 2018 आकड़ा एक साल बाद ही होता है ना तो इस हिसाब से यहाँ पर जो आर्थिक अप्राध जो हुए हैं सबसे ज्यादा वह आपका जो राज् की प्रधान्मूधी और किस देश के प्रधानमंत्री k.p. शर्मा ओली आप लोग इस समय जो कि कोरोना सीजन में आपको लगबग देशों के राश्पती प्रधानमंत्री रट गयाँ होंगे अगर निवुच देखा होगा तो यहाँ पर KP SARMAULI ने जोग बानी विराट नगर इंटीग्रेटद चि PCs का उधाटन किया है तो यहाँ पर पूछा गया है किस देश के हैं यह तो यह आपके हैं KP SARMAULI का के हैं응 को का जवाब क्यों हो जेगा नेपाल बहुत ही फाइब का जबाब हो जएगा डी नमबर हिमाचल प्रदेश ये है जिसने माई गवर्मेंट पोर्टर लांच किया है और ग्यारवा राज आपका बन चुका है अगला कोश्चन है भारत का वह पहला राज जिसने हाली में क्रेसी भूमी पटे पर देनी की नीती लागू की है ये पहला राज जिसने पाइलट आधार पर अपने नगर निगम चुनाओं 2020 में फेस रिकोगनेशन एप का उपियोग किया है तो फेस रिकोगनेशन एप का उपियोग किया है वो आपका यहाँ पर जो पहला राज आपका बना है वो आपका बना है तेलंगाना ठीके सी नमबर तेलंगाना अगला कोश्चन है किस राज में महिलाओं की सुरच्छा है तू दामनी नामक हिल्प लाइन सेवा सुरू की गई है IMP कोश्चन आपका है और दामनी नामक हिल्प लाइन जो की महिलाओं की सुरच्छा के लिए है और ये जो सरकार है वो सरकार आपकी है आपकी उत्तर प्रदेश ठीक है उत्तर प्रदेश next question दिया है कि जनवरी 2020 से कितने degree centigrade पर room के air conditioner में तापमान की default setting सुनिश्चित की गई है था जो आपके room होते हैं air conditioner होते हैं उनका जो तापमान एक limit में setting करने की आग्या दी गई है तो यहां पर देख सकते हैं नाइन को option रैट अप करसी हो जएगा चौवीश डिरी सेंटीग्रेट ठीक है air conditioner तापमान की default setting आपकी सुनिश्चित कितनी के यह है 24 सेंटीग्रेट अगला है 36 गड़ के मुख्यमंत्री भूपेश बगहिल द्वारा अपने कौसल विकास कारिकरम के तहत प्रसिच्छित युवाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए शुरू किये गए अप का नाम बताईए यहां पर देख सकते हैं यह 36 गड़ के मुख रोजगार संगी क्या नाम है रोजगार संगी और अप्सन रैट अप का डी हो जाएगा बेहतरिन प्रस में आगला कोशन है कि पेट्रोलियम और प्राक्तिक गैस मंत्री देख सकते हैं पेट्रोलियम और प्राक्तिक गैस मंत्री कौन है धर्मेंद प्रधान धर्मेंद प्र का दिया है वह अभियान का नाम है सच्छाम अभियान का थीक़ एक और सच्छाम अभियान ओप्षिनर्ड राप है वो रहा है फिट यूथ फिट इंडिया बाराक उप्शन राइट अब कभी होजेगा फिट यूथ फिट इंडिया होजेगा बिनमबर नेस कोशन है कि गोवा में महिला उध्धमिता के लिए केंदरी महिला और बालविकास और कपड़ा मंत्री इस्मृती जुबिन इरानी इस्मृती जुबिन इरानी दौरा शुरू कि गई यूजना का नाम है ये यूजना का नाम रखा गया है यस्वनी तरह यस्वनी द्वरा की गई भारत की पहली Cyber अप्राद रोगधाम IKEA का नाम क्या है यह भारत की पहली आपकी Cyber अप्राद रोगधाम IKEA का नाम है जो रखा गया है यह आपकी है कौन से AASHVAST यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा C नंबर हो जाएगा देख लीजेगा ठीके C नमबर आपको हो जाएगा अगला कोशन है कि भारत का पहला E कचरा क्लीनिक कहां पर इस्थापित किया गया सबसे बहतरीन प्रस्णा है और यहीं से आपको प्रस्ण देखने को मिल जाएगे तो यह भारत का पहला E कचरा Electronic कचरा क्लीनिक जो आपका इस्थापित किया गया है यह किया गया है आपके भोपाल जो कि आपकी कहां पढ़ता है मद्द प्रदेश में ठीके आगला कोशन है कि उस योजना का नाम बताईए जिसके तहत 24 राज और किनसासी प्रदेश कुल 1023 Fast Track Special Court इस्थापित करेंगे यहाँ पर दे सकते हैं Fast Track Special Court यहाँ पर 1024 तो यहाँ पर याद रखे जो केसे होते हैं Fast Track में पहुँच जाते हैं जिसे आपके कई केसे से पहुँचे हैं Fast Track जो नेड़ना दे देती है वो आपका नेड़ना मान होता है तो यहाँ पर याद रखेगा कि यह युजना को जो नाम है वो आपका रखा गया है कि महिलाओं की सुरुच्छा के लिए राष्टी मिसन ठीक है सी नमर आपका हो जाएगा कि यह आपका है क्या दिया गया है कि राइ सीना डायलोग 2020 से सम्मंदित निम्न कतनों पर विचार कीजिए कुछ इस प्रकार से आपके यहाँ पर दिया गया है तो राइ सीना डायलोग 2020 से सम्मंदित निम्न कतनों पर विचार करना है क्या है आपका कतन यहाँ पर तो आपसे यहाँ पर कह रहा है कि इसका आयोजन 14 से 19 जनवरी 2020 के मद्ध नई दिल्ली में किया गया यह पॉइंट विल्कुल सही है अगला है इसका योजन रच्छा मंत्राले द्वरा किया गया तो यह पॉइंट आपका गलत हो जाएगा यहां वर्स 2016 से प्रतिवा सोजित किया आता है यह भी आपका गलत है यह आपका सऌहें नया लोगो अपनाया है इस लोगो में कौन सा फूल दिखाया गया है एक लोगो है जिसा आपका उत्तर प्रस का लोगो होता है है ना और उसी प्रिकार से के सकते हैं आपके यहाँ पर अवडाचर प्रदेश ने लोगों बनाया है और इसमें एक फूल दर्साया गया है वो इस फूल का नम पूछा है यह फूल है आपका राइनो कोस्टिलिस रेटुआ टॉप्सन आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा नेश्ट कोर्शन है कि सर्वोच नियाले ने सर्वोच नियाले ने 10 जनवरी 2020 को अपने फैसले में कुछ प्रतिबंधों के साथ इंटरनेट सेवा को समविधान के किस अनुछेद के तहत मूल अदिकार माना है अच्छा कोर्शन आपका है और सुप्रिम कोर्ट ने 10 जनवरी 2020 को अपने फैसले में कुछ प्रतिबंधों के साथ इंटरनेट सेवा को समविधान के किस अनुछेद के तहते मूल अदिकार है ता जो इंटरनेट है या आपका मूल अदिकार है और इसे मानने का जो है जितने भी कर्मचारी है बाल समलो 2-5 लाख कर्मचारी है इनकी कल्यान के लिए मुख्यमंत्री स्वास्त योजना सुरू की गई है और ये योजना सुरू करने वाला राज्य है आपका मध्य प्रदेश नेश कोर्शन है कि 22 जनवरी 2020 को जारी 22 प्रतिसपरधा सुचकांक में भारत का कौन सा इस्थान राया है जो राया है आपका है अगला कोशन है कि नागीक्ता संसुलाँ अधिनियम CAA को समाब्ट करने वाले प्रस्ताउब को पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है वेरी वेरी आयमपी कोश्चन आपका है ये भारत का पहला राज्य है चोकि CA को समात्य करने वाला या करने वाले प्रस्ताओं को पारित करने वाला है आपका और ये राज्य है आपका कौन सा तो ये राज्य है आपका केरल है ये इस्टाल उपलब्द कराया है और दिभ्यांग यह नों करल्याण के लिए है और यह जो राज्य सरकार है वह आपकी एक ओन तो आपकी उत्तर प्रदेश है ठीके अगला है कि नो गठित के इंसासी प्रदेश दादरा और नगर हवेली और दमन और दिव की राध्धानी कह क्या है याद रखेगा अच्छा कर्ष्चन है आपका दमन अगला है किस राज्य में इंद्रा महिला सकती आधात आइम सकती योजना सुभारम में किया गया है तो यहां पर जवाब 25 का सही क्या हो जाएगा तो इसका सही जवाब 25 का आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है निश पार्ट में इसका जवाब आपको देखने को मिलेगा और साथ में हमने बता दिया है कि हमारे चैनल पे आपको मास्टर वीडियो मिलने वाले हैं साथ में हमारा जो चैनल है दियो जी के ट्रिक उसको भी सस्क्राइब करिए वहां भई राथ साड़े दस बज क्यान और जी से समंधित आपको मिलने लगे हैं तो आप उसको भी सस्क्राइब कर सकते हैं आज ही वीडियो में सभी लोग जाते जाते वीडियो को जरूर लाइक करिएगा धन्यवाद जहिंजे वारत